साथियों, आज का भारत होता है, चलता है, ऐसे ही चलेगा उस मानसिक्ता से बहार निकल चुका है दोस्तों आज का भारत की पहचान है, करना है, करना ही है, और समय पर करना है इस संकल वेजा दिन्दुतान चल रहा है भारत अब तत्पर है, तयार है, अधीर है भारत अधीर है प्रगति के लिए, विकास के लिए भारत अधीर है अपने सपनों के लिए, अपने सपनों को संकल पलकल दे करके सिद्धी तक पहुचाने के लिए अधीर है भारत आज अपने सामर्थ में भरोजा करता है अपने आप में फरोसा करता है इसलिए आज हम पुराने रेकर्ड तोड़ रहे हैं और नए लट्श हासिल कर रहे हैं आप किसी भी छेतर में देखिए मैं गुदान देता हूँ आप भारत ने 2016 में तै किया था कि 2030 तक हमारी कूल बिजली उत्पादन ख्षमता का 40% नौन फोसिल फ्यूल से होगा अभी 2030 से हम आठ साल दूर है लेकिन भारत ये लख्ष हासिल कर चुका है हमने पेट्रोल में हमने पेट्रोल में दस प्रतिशत एथेनॉल ब्लेंडिंग का टार्गेट रखाता ये लख्ष भी देश ने डेड लाइन से पांच महिने पहले ही हासिल कर लिया भारत में कोवीड वैक्सिनेशन के स्पीड और स्केल से भी आप भली भाती परिचीत है आज भारत में 90% एडल्स को वैक्सिन की दोनों डोज लग चुकी है 95% एडल्स ऐसे हैं जो कम से कम एक डोज ले चुके हैं ये बही भारत है जिसके बारे में कुछ लोग कह रहे थे कि सवा अरब आबादी को वैक्सिन लगाने में 10-15 सान लग जाएंगे आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो भारत में वैक्सिन डोज का आखड़ा 196 करोड यानि 1.96 बिलियन को पार कर चुका है Made in India वैक्सिन ने भारत के साथ ही दुनिया के करोड लोगों की करोणा से जान बचाई है मैं